जोड़ गए हैं जस्वन जी है काफी ज्यादा परिशान है उन्होंने हमें कॉल किया है जहरखन से उनकी परिशानी जान लेते हैं जस्वन जी स्वागत है सवाल कर सकते हैं परलाम परलाम नमस्कार जी आदब हमरा पर में है वह एक वह रहा है सेवेंटिस करी जी ऑपर पर है पर बोली आगे बोली आगे बहुता होता है हर्ता है ता जुआ में जी ठीक है और देखिए जलन दर्द किचाओ या सुन होना जिसके भी है आप समझ लीजिए उसको कमर में रगे दबीवी है इसकी चार कैफियात होती है जलन खिचाओ दर्द या सुन होना सुन होने वाला मर्ज और चलन वाला मर्ज काफी देश से ठीक होता है आप चाहें तो गौनसिया सुब़ शाम खाने के बाद आदा आदा ग्राम ले सकते हैं यह मुश्किल से मिलता है अगर 200 ग्राम भी आपको मिल गया तो आदा आदा ग्राम दो समय नाश्टे के बाद और र मुख्मुक्त कर सकता है जे रमेश जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं उत्तर प्रदेश से इन्होंने हमें कॉल किया है रमेश जी सवाल कर सकते हैं नमस्कार जी सवाल करें अदा अधा ब्या आदा भाई बताए हमारा पोता है 16 महीने का हम एं हम जी हम आपको सुन बा रहें बताएं अच्छा हम बों यहां हरा है हमारा पोता है सोलो महेने का हुआ उसको दूर्ध हो गयरे जब पिलाई जाती है तुक ऑलीए बोली यह मै खाया कर खिलाया पिलाया जाता है ने तू व औुल्टी कर देता है जी छीक है हाहँ इस उमर में ऐसा होता है लेकिन अगर बहुत जीजदा होता है तो फिर आप बिकिए सॉफ का पानी बना ले सॉफ है ना इसको उबाल के इसका पानी बना ले और फिर इसमें इतना शक्कर वगरा मिलाएं कि खराब ना हो फ्रीज में रख दे तो एक दो चम्मच आप इसको रोजाना पिला दिया करें एक वक्त में एक ही चम्मच पिलाएं और तूथ पिलाने से पहले पिला दिया करें इसे खुब मीठा कर ले ताके वो स्वादिश देखके पी लिया करें खुजित पिलाएंगे तो आपका पोता और ठीक होना मुम्किन है दुर्गा जी इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौझूद है साथ ही वो जानना चाहती है अपने परिशानी का हल मद्य प्रदेश से वो हमें कॉल कर रही है बताईए किस तरह की परिशानी है आपके साथ आप हमें सुन पा रहे हैं आप तेलीवजन के आवाज बंद कर दीजे और हमसे सवाल कर सकते है अपने प्रोग्राम जाम कर दिया आप अपने सवाल कर दीजे आप तेलीवजन की वॉल्यूम आप कम कीजे सवाल करें और उसके बाद तेलीवजन की वॉल्यूम बढ़ा लें क्योंकि हम आपको सुन नहीं पा रहे हैं और सवाल पूछें अपना मेरे को सुगर करें देड़ दो आरसे से जी तो कभी कभी बहुत हाई भी हो जाता है उम्र कितनी है आपकी बावन साल की है और काफी परिशान है दुर्गा जी पांच बार गरम पानी पिया करें खूप गरम गरम एक घंटा पैदल चला करें धूप में नहीं चल सकते तो धूप में साली बैट जाय करें जितना आप भोजन करते हैं उससे आधा कर दीजे और चाहे फिर दो-तीन घंटे बाद फिर खा लें लेकिन उतना खाया करिए जितना आप खाते हैं उससे आधा इससे भी शुगर बहुत कंट्रोल रहती है जो दवा खाते हैं वो खाते रहें और जैतून का सिरका याद रखें जैतून का सिरका रात को सोते समय दो-तीन चमच ए वो दवा भी खाते हैं वो भी खाते रहें और आप सेहत की जिन्दगी गुजार सकते हैं शिव जी पूछी अपना सवाल अश्र नमस्कार जी आदा अश्र अश्र अच्छली एक साल तो मेरे गले में दर्द कर रहा है गले में दर्द कर रहा है अहां यह सर और कुछ बताना चाहेंगे कितनी उमर है अश्र उमर है बक्ति ठीक है लिसोड़ा आपको मिल जाए लिसोड़ा यह गोल गोल फल होता है सुखावा मिलेगा यह एक चम्मच में छेटे चाय के चम्मच में जितना आए आप एक गिलास पानी में भिगो दे फिर एक घंटे बाद इसे उबा लें जब पानी आदा गिलास रह जाए तो इसका पानी आप पी लें और लिसोड़ा को फैक दे यह अमल आप लगातार एक महिने तक कर सकते हैं आपको फाइदा होना मुमकिन है यह आवाके में तो उमीद करते हैं कि आपको भी अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा एक और दर्शक इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है सवाल करना चाहते हैं नाम बताएं और उसके बाद अपना सवाल करें मन्तर राएं जी इसके भी हमारी मैडम को जो है सफेद पानी की समस्या बताई है ठीक देखिए महिलाओं को यह समस्या अक्सर पाई जाती है और वो इसका इलाज भी नहीं करती है यह तो अच्छा है पत्नी आपकी कि उन्होंनों आपसे शेयर कर लिए शेयर भी नहीं करती है और उससे वो इतनी कमजोर हो जाती है अंदर टाकत नहीं रहती है कमर में दद रहने लगता है तो एक गौन आता है गौन मौरिंगा यह आप 100 ग्राम 200 ग्राम खरीद ले और रो मेटेरियल खरीदना गौन मौरिंगा सफेद गौन मौरिंगा सफेद और इसको घर में पॉर्डल बनाए अदा ग्राम इसमें से लेकर पानी या दूद्वे मिलाकर रोज पिला दिया करें आपकी पतनी का ठीक होना उम्किन है एक और दर्शक है नागपुर से हमें कॉल किया है उनकी समस्या क्या है सवाल क्या है जान लेते हैं हलो हाँ जी नमस्कार जी नाम बताईए और उसके बाद अपना प्रश्न कीजिए रोहिनी या उले जी रोहिनी जी प्रश्न कीजिए हमारी समस्या है हमारी रोच पेर दुखते हैं क्योंकि पता नहीं जी आप सीर दुखते हैं और मूँ में छाबे आते एज क्या है आपकी मेरी एज है पंद्रा जी इत्तिका उमूर में इतनी तहारी तकलीफ है जी के एक तो आप बहुत ज़्यादा मेहनत करते हों तो कुछ दिन के लिए रुख जाईए और यह जो धनिया है न यह सौगिराम और सौफ सौगिराम और धनिया सौगिराम सौफ सौगिराम आवला सौगिराम और इन सब को पाउडर बनाएं गौन मौरिंगा सफेज वाला लेना लाल वाला ने और आप एक एक गिराम तीनो टाइम खाने से पहले या बाद में पानी से ले लिया करिए आपको फाइदा होना मुम्किन है जी और विनो जी इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है विनो जी सवाल करें हलो सवाल करें आप मेरा पेट बढ़वा है जी पेट बढ़वा है और क्या समस्या है आपके साथ और कुछ नहीं हमें है एज के इसाफ से मेरा पेट बढ़वा है अमर के इतनी है आपकी? 22 तो दिखी खाने के शौकीन है तो अपने खुराक आधी कर दें अराम के शौकीन है तो फ़े घंटा पैदल चलना शुरू कर दें दूप में और ठंडे पानी के शौकीन है तो पांच बार गरम पानी पीने लगिए इस से भी आपका पेट नियांतरित हो सकता है और इस से फाइदा हो जाना चाहिए अगर नहीं हो तो पिर आप के लिए एक घरिर नस्खा आपको लेना है जैतून का नमक ऐस्टेक जैतून कह लीजे नमक जैतून कह लीजे एरसाइन जैतून ये देखने में नमक की तरह होता, खाने में नमकी नहीं होता, ये आधा गिराम लीजे रोजाना, एक गिलास पानी में डालिए, एक लीम्बू निचोड़िए इसमें, और रोजाना पी लीजे, एक बार या दो बार, आपका पेट आपके नियंतर में आना मुम्किन है, जी, बाल गोविन जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए है, बिहार से हमें कॉल किया है, स्वागत है कारेकरम में आपका, प्रेशन पूछें, नमस्कार जी, प्रेशन पूछें, मेरे मम्मी को जो है ना, जो है, दर्द भेख, पुरा सरीर में दर्द है, जी, एज क्या है उनकी, एज है 56 वर्स, जी, लहर भी रहता, दर्द के साथ बहर भी रहता, जलन जलन, जलन, लगी बहुत, बहुत महनती रही होंगी, आपकी मम्मी कभी, और अब वो, ज्यादा महनत करना, इस उमर में, फिर परिशान करता है, एक बार उनकी युनानी रिपेर करा दें, या तो आप उन्हें कैपसुल टी केर, टी फोर टाइगर, रोजाना, सुबा शाम खाने के बाद, पानी से या बगएर चरबी के दूर से दें, कैपसुल टी केर, या फिर कौन सियाह अगर आपको मिल जा, ये मुश्किल से मिलता है, और नकली भी मिल जाता है, तो आदा इसी तरह सुबा नाश्ते के बाद, रात पूखाने के बाद, अगर आप देते हैं, तो ये 100 ग्राम कौन भी मिल गया, तो ये खतम होने से पहले आपकी, के मम्मी को फाइदा पहुंचा कर ही खतम होगा. विरेंद्र जी कानपूर से इस वक्त हमें कॉल कर रहे है, उनसे बादचीत करके उनकी परिशानी जान लेते हैं, जी विरेंद्र जी बताईए, नमस्कार जी, मतलब लड़की है, मतलब बती जी है, चोपी जी, साल-साल ही, जी, उसके मतलब को कितना खिलाब बलाउश्तार इस बादची को दूद पिलाते हैं तो दूद में, और रोटी खाती है तो रोटी, देखिए एक तेल आता है, बदाम का तेल, मीठे बदाम का तेल जो खाने वाला होता है, मालिश वाला मतले ना, वो नुक्सान देता है, रोगने बदाम सीरी, कहते हैं, यानि मीठे बदाम का तेल, एक चमच रोजाना या तो दूब मिलाकर या रोटी पर लगाकर इसको खिलाया करें, बच्ची का सेहत मन होना मुम्किन है, चलिए हमारी शुब कामनाएं आपके साथ हैं, उमीद करते हैं कि आपको अपने सवाल का जवाल का जवाब मिल गया होगा, एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, धीरच जी ने हमें कॉल किया है मुरादाबाद से, धीरच जी सवाल कर सकते हैं आप हलो, जी सवाल करें, डॉक्टर साम नोच्टे, जी आदाब, सर यह है कि जैसे मैं कभी कभी ज़्यादा चलता हूँ, तो मिनिममम भी चलता हूँ या पर ज़्यादा चलता हूँ तो मेरी सांस अचानक फोलने लगती है, जी, ऐसा क्यों होता है, इसके लिए कोई दवाई हो तो बता दीजे, एज आपकी बता दीजे, मेरी एज 35 है, अचा देखिए, खून में चर्बी बढ़ने लगी है, मेरे अनुभव के हिसाब से, और चर्बी काटने वाली चीजें आप ले सकते हैं, चर्बी काटती है, लहसन से, और हलांकि आपको ये बात बहुत चल्दी होन तो चर्बी वाली चीजें एनिमल फैट बंद कर दें, जैसे दूद, घी, मक्षन बंद कर दीजे, और अपने खाने में इतना लहसन और इतनी अद्रक डलवाया करिए, ताके आपका खाने की चर्बी आपकी बाड़ी को ना लगे, मैं खुद इस उमर में पांच से दस लहस रोजाना खाता हूँ, जब मेरे सामने खाना आता है, तो पांच दस लहसन चिले वे होते हैं, और मैं एक निवाले में एक चबा के खाता हूँ, ऐसे आप भी करिए, ये एक अच्छा नुस्खा है, और कोई दवा रो मेटेरियर लेना चाहते हैं, तो जैतून का सिरका खरी पानी भी पिया करें, अपना बहुत खायर लखें, आपको फाइदा होना मुम्किन है